2024 लोकसभा चुनाव अब भारतीय जनता पार्टी के लिए बड़ी चुनौती बनता जा रहा है और ये डर अब बीजेपी खेमे में नजर आ रहा है। यही कारण है कि बीजेपी को भी बैठक बुलानी पड़ गई, जिसमें केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा सहित लगभग सभी केंद्रीय मंत्री मौजूद रहे। इतना ही नहीं, हार के डर से डरी बीजेपी लोकसभा की उन 144 सीटों पर फोकस कर रही है जिसमें बीजेपी 2019 के लोकसभा चुनाव में दूसरे या तीसरे नंबर पर आई थी और इन सीटों की जिम्मेदारी केंद्रीय मंत्रियों को ही सौंपी गई है। ऐसे में सवाल ये है कि बीजेपी के अंदर इस खलबली की क्या है वजह? क्या Nitish Kumar की सक्रियता पड़ रही है बीजेपी को भारी? नीतीश के दिल्ली दौरे के बीच बीजेपी की इस बैठक के क्या है मायने? क्या नीतीश का मिशन 2024 होगा सफल? क्या नीतीश की मेहनत होगी सफल? क्या विपक्ष को एकजुट करने में सफल हो जाएंगे नीतीश? ये वो सवाल हैं जो उस समय से उठ रहे हैं जब से नीतीश ने बीजेपी का साथ छोड़कर राजद का हाथ थामा और 2024 लोकसभा चुनाव के लिए बीजेपी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। तो आज की स्पेशल रिपोर्ट में हम इन्हीं सवालों पर करेंगे विस्तार से चर्चा। नमस्कार दोस्तों, मैं अंशिता श्रीवास्तव हाजिर हूं। आइए जानते हैं कि क्या है नीतीश का मिशन 2024। Nitish Kumar बीजेपी को झटके पर झटका दे रहे हैं। पहले जब एनडीए के साथ थे तो अपने तल्ख बयानों और Tejashwi Yadav से मुलाकात कर बीजेपी को झटका देते थे। फिर बीजेपी से अलग होकर राजद के साथ मिलकर सरकार बनाकर बीजेपी को झटका दिया और अब मिशन 2024 शुरू करके बीजेपी को सीधा 440 वोल्ट का झटका दे दिया है, क्योंकि नीतीश ने जिस दिन से बीजेपी का साथ छोड़ा है, केंद्र की मोदी सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है और बीजेपी को सत्ता से हटाने की तैयारी में जुट गए हैं। नीतीश ने इस बात का जिक्र शपथ ग्रहण के दिन ही कर दिया था कि अब उनका फोकस विपक्ष को एकजुट करने पर है और वो 2024 में बीजेपी को केंद्र की सत्ता से भी बाहर करेंगे, ठीक उसी तरह जैसे बिहार की सत्ता से किया है। लेकिन उसके लिए विपक्ष का एकजुट होना बहुत ज्यादा जरूरी है। हालांकि नीतीश पहले व्यक्ति नहीं है जिसने मोदी सरकार को 2024 में हार का स्वाद चखाने का सपना देखा है, लेकिन जिस तरह से नीतीश ने मोर्चा संभाला है उसने बीजेपी के अंदर खलबली पैदा कर दी है और अब बीजेपी को भी 2024 में सत्ता जाती नजर आ रही है। यही कारण है कि बीजेपी में भी बैठकों का दौर शुरू हो गया है। अब यहां सवाल यह है कि विपक्ष को एकजुट करने की कवायद तो लंबे समय से हो रही थी, लेकिन नीतीश की इस कोशिश ने बीजेपी में बेचैनी क्यों बढ़ा दी है? क्या Nitish Kumar से डर रही है बीजेपी? दरअसल बीजेपी में खौफ इसलिए देखने को मिल रहा है क्योंकि नीतीश की बातें सिर्फ हवा हवाई नहीं है, बल्कि उन्होंने बिना समय गवाए आगे की रणनीति पर काम करना शुरू कर दिया है और नीतीश 3 दिन के दिल्ली दौरे पर पहुंच गए हैं। नीतीश के एक बार फिर सीएम बनने के बाद भी उन्होंने अपने भाषण में इस बात के संकेत दे दिए कि उनकी राजनीति अब राज्य से केंद्र की तरफ शिफ्ट हो चुकी है। हालांकि नीतीश की इन तैयारियों और सक्रियता से डरी बीजेपी इसको नीतीश के खिलाफ इस्तेमाल करने की कोशिश कर रही है और ऐसी अफवाह उड़ा रही है कि नीतीश ने सिर्फ पीएम बनने के लालच में एनडीए से नाता तोड़ा है। हालांकि नीतीश बार बार साफ कर रहे हैं कि उनकी पीएम बनने की कोई इच्छा नहीं है, लेकिन अटकलों का बाजार तो गर्मा ही गया है। हालांकि उनके बयानों से भी ऐसे ही संकेत मिलते हैं कि वो खुद को पीएम मोदी से ज्यादा अनुभवी मानते हैं। जहां एक तरफ ये अफवाहें फैलाकर नीतीश की छवि को खराब करने की कोशिश की जा रही है, तो वहीं दूसरी तरफ नीतीश अपने पथ पर अग्रसर हैं। जहां पहले उन्होंने बिहार में ही तेलंगाना के सीएम केसीआर से मुलाकात की थी, तो अब वो दिल्ली पहुंच गए हैं और यहां अपने 3 दिन के दौरे में Nitish Kumar ने मैराथन मुलाकातें की। अब नीतीश की इस तैयारी और सक्रियता ने मोदी सरकार की नींद उड़ा दी है, क्योंकि नीतीश बिल्कुल उसी स्पीड में और बिना थके बिना रुके की तर्ज पर काम कर रहे हैं जिस पर बीजेपी काम करती है। और यही है बीजेपी के डर की असली वजह, क्योंकि नीतीश बीजेपी के साथ एक लंबा समय बिता चुके हैं। ऐसे में नीतीश बीजेपी की एक एक नीति से वाकिफ हैं और अब नीतीश बीजेपी की नीति का इस्तेमाल बीजेपी के ही खिलाफ कर रहे हैं, जो 2024 में बीजेपी के लिए खतरनाक साबित होने वाला है। बिहार की सत्ता से बीजेपी को बाहर का रास्ता दिखा चुके नीतीश अब 2024 में केंद्र की सत्ता से बीजेपी को हटाने की कोशिश में जुट गए हैं, जिसके लिए विपक्ष का एकजुट होना बेहद जरूरी है, जिसको देखते हुए ही 1.5 साल पहले ही Nitish Kumar ने ये मोर्चा संभाल लिया है और दिल्ली पहुंच गए हैं। और फिर नीतीश ने दिल्ली में शुरू किया विपक्ष से मुलाकात का सिलसिला। बता दें कि मुलाकातों के इस दौर में सबसे ज्यादा निगाहें टिकी थी नीतीश और कांग्रेस सांसद rahul gandhi की मुलाकात पर, जो नीतीश ने अपने दौरे के पहले ही दिन की थी। rahul gandhi और नीतीश के बीच करीब 50 मिनट तक मुलाकात हुई। खास बात यह भी थी कि बिहार में कांग्रेस समर्थित महागठबंधन की सरकार बनने के बाद Nitish Kumar और rahul gandhi की पहली मुलाकात थी। हालांकि दोनों की तरफ से कोई बयान तो नहीं आया, लेकिन एक तस्वीर ने काफी कुछ कह दिया। इस तस्वीर में दोनों के चेहरों पर दिख रही इस मुस्कुराहट ने इस बात के संकेत दे दिए हैं कि बात बन गई है। यानी Nitish Kumar जिस प्लान के तहत दिल्ली दौरे पर आए हैं वो सफल रहा। लेकिन नीतीश की मुलाकातों का ये दौर अभी थमा नहीं, बल्कि उन्होंने राहुल से मुलाकात करने से पहले ही HD Kumar Swamy से मुलाकात की थी और उनसे भी 2024 के लिए एकजुट होने की अपील की थी। मुलाकातों का ये सिलसिला यही नहीं थमा, बल्कि अपने दौरे के दूसरे दिन नीतीश माकपा नेता Sitaram Yechury से मुलाकात करने पहुंचे। मुलाकात के बाद उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री बनने की उनकी कोई इच्छा नहीं है, बस कोशिश है कि पूरे देश में जो भी स्थानीय पार्टी हैं वो सभी एक साथ मिल जाएं तो बहुत बड़ी बात होगी। सीपीएम महासचिव Sitaram Yechury से मुलाकात के बाद नीतीश ने सीपीआई के महासचिव डी राजा से भी मुलाकात की और 2024 में विपक्ष को एकजुट करने के मुद्दे पर ही चर्चा हुई, जिसके बाद नीतीश दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal से मिलने पहुंचे। नीतीश से मुलाकात के बाद केजरीवाल ने ट्वीट कर कहा, मेरे घर पधारने के लिए नीतीश जी का बहुत बहुत शुक्रिया। देश से संबंधित कई गंभीर विषयों, शिक्षा, स्वास्थ्य, ऑपरेशन लोटस, इन लोगों द्वारा खुलेआम एमएलए की खरीद फरोख्त करके जनता द्वारा चुनी सरकारों को गिराना, भाजपा सरकारों का बढ़ता निरंकुश भ्रष्टाचार, महंगाई, बेरोजगारी पर चर्चा हुई। और केजरीवाल से हुई इस सफल मुलाकात के बाद सीएम Nitish Kumar मुलायम सिंह से मिलने के लिए मेदांता अस्पताल पहुंचे। इस दौरान अखिलेश यादव भी उनके साथ थे। इसके अलावा ओम प्रकाश चौटाला से भी नीतीश ने मुलाकात की। वहीं अब दावा किया जा रहा है कि विपक्षी एकता की असली तस्वीर तो अब 25 सितंबर को नजर आएगी, जब पूरा विपक्ष बीजेपी के खिलाफ हल्ला बोल करेगा। खबरों के मुताबिक चौधरी देवीलाल की जयंती पर फतेहाबाद में ओम प्रकाश चौटाला के नेतृत्व में आईएनएलडी बड़ी रैली करने वाली है। अब ये रैली कहने को चौधरी देवीलाल के सम्मान में रखी जाएगी, लेकिन राजनीतिक मौसम में इसे विपक्षी एकता का एक बड़ा मंच भी बनाया जाएगा। ऐसा इसलिए क्योंकि इस रैली में ममता बनर्जी, Tejashwi Yadav, प्रकाश सिंह बादल, अखिलेश यादव समेत कई विपक्षी दलों के नेता मौजूद रहने वाले हैं। अब बीजेपी के खिलाफ हर किसी को जोड़ने में लगे नीतीश से बीजेपी का डरना तो वाजिब है, क्योंकि इन सभी दलों का अपना अपना आधार है। ऐसे में ये सब अगर एकजुट होंगे तो एक मजबूत ताकत बन सकते हैं और इनके एकजुट होने की संभावना कई ज्यादा नजर आ रही है और यही कारण है कि बीजेपी में अब खौफ पैदा हो गया है। वहीं नीतीश के विपक्ष के नेताओं संग मुलाकात की सामने आई तस्वीरों पर बीजेपी नेतृत्व की भी नजर जरूर होगी। इन तस्वीरों में जिस तरह की गर्मजोशी नजर आ रही है वो बीजेपी आलाकमान को थोड़ा परेशान जरूर कर रही होगी। इसकी वजह भी है क्योंकि कुछ समय पहले तक Nitish Kumar की पार्टी जेडीयू एनडीए के साथ थी, अब वो महागठबंधन के साथ चले गए हैं। एक अहम सहयोगी का इस तरह से विरोधी खेमे में जाना पार्टी की रणनीति को प्रभावित तो जरूर करेगा। खैर, ये मुलाकातें नजदीकी आगामी चुनाव में कितना प्रभाव डालेंगी ये तो आने वाला समय बताएगा, लेकिन ये मुस्कुराती तस्वीरें बीजेपी नेतृत्व को चुभ जरूर रही होंगी। तो आज के स्पेशल रिपोर्ट में बस इतना ही, फिर हाजिर होंगे एक और स्पेशल रिपोर्ट के साथ। नमस्कार।